तो दोस्तों अब हम अपने टॉपिक पे आते हैं। तो आप लोगों ने मुझे कोई वीडियो तो बताया नहीं था, मैं अपने मर्जी से वीडियो लेके आई हूँ। कोई बात नहीं, वीडियो देख लीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करके बता दीजिएगा। तो वीडियो का टाइटल था मदीना में हुआ कुरान शरीफ का करिश्मा पूरी दुनिया ने देखा, हर मुसलमान जरूर देखे। ऐसा क्या है, हर मुसलमान देखे भाई, हिंदू भी देखेगा अगर ऐसा कोई करिश्मा हुआ है तो हम जरूर वीडियो देखेंगे। सो हे हाय, मैं Tanvi यादव, Tanvi reaction vlog में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और प्लीज़ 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 अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके जाइएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो बिना
अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आपने बहुत सारे वाक़यात सुने होंगे, लेकिन जो वाक़या हम आपको बताने वाले हैं ये गैर मारूफ वाक़या है, यानी इतना मशहूर नहीं है। और हमें पूरा यकीन है कि आपने ये वाक़या इससे पहले कभी नहीं सुना होगा। इसीलिए आपसे गुजारिश है कि अगर आप सच्चे आशिक रसूल हैं और उम्मत मोहम्मदी होने पर फ़ख्र करते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दौर खिलाफत है और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने कमरे में बैठे हुए हैं। एक बंदा आपके कमरे में आता है और आकर कहता है, ऐ अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, एक बहुत बड़ा हादसा हो गया है।
क्या
हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, क्या हादसा हो गया है? तो वो शख्स कहने लगा, ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैंने शादी की थी एक औरत से, आज उस शादी को छः महीने मुकम्मल हो गए हैं और मेरी बीवी ने एक बच्चे को जन्म दे दिया है।
हाँ
अब मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि मेरी शादी को अभी तो छः महीने हुए थे, तो ये बच्चा कैसे पैदा हो सकता है? इस वाक़ये से पहले आम लोगों के अंदर ये बात पाई जाती थी कि छः महीने में बच्चा पैदा नहीं हो सकता, इसीलिए वो आदमी भी परेशान हो गया और अपने बच्चे को देखा भी नहीं और सीधा अमीरुल मोमिनीन के पास आ गया।
हाँ अच्छा। अच्छा।
हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों को जमा किया और मशवरा किया, ये बच्चा हलाल का है या हराम का है।
अच्छा। अच्छा।
और इससे पहले ऐसा वाक़या कभी भी पेश नहीं आया कि किसी औरत ने छः महीने के बाद किसी बच्चे को जन्म दिया हो।
हाँ। हम्म।
ये पहला वाक़या था और अरब के अंदर आम तौर पर छः महीने के बच्चे को हराम का बच्चा समझा जाता था।
अरब के अंदर।
तो मशवरे में मौजूद तमाम लोगों ने ये कहा कि छः महीने का बच्चा अरब के अंदर कभी पैदा नहीं हुआ, लिहाजा ये हलाल का नहीं हो सकता बल्कि हराम का ही है। जब हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम लोगों से मशवरा कर लिया और हिसाब किताब वालों ने सब ने यही कहा कि अरब की तारीख़ में छः महीने के बच्चे को हराम समझा जाता है, तो हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हुक्म दिया कि औरत को संगसार कर दिया जाए। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हुक्म दे दिया कि औरत को एक खुले मैदान के अंदर ज़मीन में गाड़ कर रज़म का अमल शुरू कर दिया जाए। जैसे ही आपने ये हुक्म दिया और ये फ़ैसला फरमाया तो ये खबर आसपास के इलाकों में फैल गई। चलते चलते ये खबर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के कानों में भी जा पहुंची। अब हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु उस मैदान के बजाय जहां उस औरत को संगसार किया जाना था वहाँ पर ना जाते हुए सीधा हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास जा पहुँचे और सलाम करने के बाद अमीरुल मोमिनीन से पूछा, ऐ उस्मान, क्या आपने ये हुक्म दिया है कि उस औरत को रज़म किया जाए जिसने छः महीने का बच्चा पैदा किया? तो हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, मैंने ये हुक्म दिया है क्योंकि उसने हराम का बच्चा जना है और छः महीने में बच्चा पैदा नहीं हो सकता, और मैंने ये फ़ैसला तमाम लोगों के मशवरे से किया है और सबने यही मशवरा किया है कि छः महीने का बच्चा हलाल का नहीं हो सकता। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, अमीरुल मोमिनीन, आपने ये गलत फ़ैसला किया है। फिर हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ अली, मैंने हिसाब और किताब लगाया है कि छः महीने का बच्चा हलाल का नहीं हो सकता। तो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ऐ उस्मान, छः महीने का बच्चा तो कुरान से साबित है। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ये सुनकर परेशान हो गए कि कुरान से कैसे साबित है। फिर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कुरान पढ़ो, देखो हमल और दूध पिलाने की मुद्दत कितनी है, तीस माह। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अच्छा, ये तो ढाई साल बनते हैं, इसमें से छः महीने का बच्चा कैसे निकलेगा? हज़रत अली ने फरमाया, अब दूसरी आयत पढ़ो। अल्लाह फरमाता है कि दो साल दूध पिलाने के तीस महीनों में से दो साल निकाल ले, जब आप 24 महीने निकालेंगे तो पीछे छः महीने बचेंगे। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, ऐ अली, बात तो तुमने ठीक कही है। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, क़यामत तक अगर किसी औरत का छः माह का बच्चा बिस्तर पर पैदा हुआ तो उसे हलाल का तसव्वुर किया जाएगा, हराम नहीं, क्योंकि ये कुरान की आयत के मुताबिक है और सारी दुनिया झूठी हो सकती है, लेकिन कुरान पाक की बात कभी भी झूठी नहीं हो सकती।
नहीं, झूठी नहीं हो सकती।
हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाने लगे, ऐ अली, तुमने तो मेरी इस्लाह कर दी। हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फ़ौरन सिपाहियों को दौड़ाया, अल्लाह ना करे उस औरत को संगसार कर दिया तो क़यामत के दिन मैं उस्मान का क्या बनेगा। और हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु रोने लगे और आपकी चीखें निकल गई और अपने आप से फरमाने लगे, उस्मान, कल क़यामत के दिन अल्लाह को तू क्या जवाब देगा। और अपने सिपाहियों से फरमाया कि जल्दी जाइए, उस औरत को बचाइए। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु भी वहाँ से निकले और वह सिपाही भी निकले। अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि उस औरत को ज़मीन में गाड़ दिया गया था और उसका सिर्फ चेहरा बाहर था और उसकी बहन उससे आखिरी मुलाकात के लिए आई हुई है और ज़ारो कतार रो रही है और उसे बातें कर रही है। सिपाही भी पहुंच गए, हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु भी पहुंच गए। उस वक्त वहाँ पहुंचते ही हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने रज़म को रोकने का हुक्म दे दिया। उस वक्त उसने, यानी उस ज़मीन में गड़ी हुई औरत ने अपनी रोती हुई बहन से एक बात कही, ऐ मेरी बहन, मत रो और ना गम कर। और कहने लगी, उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु के हुक्म से मुझे रज़म तो किया जा रहा है, लेकिन मैं अल्लाह की कसम खाकर कहती हूँ, ज़िनाह तो बड़ी दूर की बात है, खुदा की कसम मुझे किसी गैर महरम ने छुआ तक नहीं है। उस औरत को उसी वक्त ज़मीन से बाहर निकाला गया और हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उस औरत को अपने पास बुलाया और उसके बेटे को पेश किया गया। रिवायत के अंदर ये अल्फाज मौजूद है कि जिस तरह परिंदों के दो अंडे अगर मिला दिए जाए तो पता ही नहीं चलता कि कौन सा अंडा किसका है, दोनों में क्या फ़र्क है। इसी तरह उस बच्चे की शक्ल और सूरत बिल्कुल उसके वालिद के ऊपर थी और वालिद ने उसको अभी तक देखा नहीं था। वालिद ने जब देखा और कहा, अल्लाह की कसम ये तो मेरा ही बेटा है, तो ये एक बात मालूम हो गई कि छः महीने में जो बच्चा पैदा हो तो उसे हलाल का समझा जाएगा, क्योंकि कुरान शरीफ में ये फ़ैसला मौजूद है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको आज का ये वाक़या, ये वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो को आप।
तो दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये हम अपने मन से वीडियो ले आए हैं और ताकि आप लोगों ने बताया भी नहीं था मुझे कोई वीडियो, तो इसलिए मैंने सोचा लाओ तब तक के लिए हम अपने मन से कोई वीडियो बना ही लेते हैं। खैर मुझे ये वीडियो इसलिए अच्छा लगा क्योंकि इसमें एक जानकारी थी जो कि काफ़ी लोगों को नहीं पता होती है, तो जानकारी लेना अच्छी बात होती है, कहीं कहीं से भी मिले। ये ज़रूरी नहीं है कि आप इस्लाम धर्म में हैं और आपको पूरी जानकारी है, ऐसा नहीं होता है। काफ़ी लोग होते हैं हिंदू धर्म में भी ऐसे काफ़ी लोग पड़े हुए हैं जिनको अपने ही धर्म की नॉलेज नहीं है, तो ऐसा इस्लाम धर्म में भी जिनको अपने ही धर्म की काफ़ी ज़्यादा नॉलेज नहीं होती है, कम होती है। कभी-कभी हो जाता है ऐसा कि नहीं होती है नॉलेज, नहीं इतना ध्यान देते हैं। तो जैसा कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की थी क्योंकि उन्होंने कुरान को पढ़ा नहीं था। अगर वो कुरान को पढ़ लेते, उसमें क्या लिखा है तो वो समझ लेते, तो शायद एक बेगुनाह को वो इतनी बड़ी सज़ा देते ही नहीं कि आपने वीडियो में देखा।
लेकिन भाई।
लेकिन इस वीडियो के माध्यम से अब तो सभी लोगों को बहुत कुछ पता चल गया होगा। तो ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अच्छा लिखा है कुरान शरीफ में, अच्छी बात है। इससे कि काफ़ी लोग बेगुनाह भी होते हैं कभी-कभी, भाई उनको तो सज़ा हो जाएगी वो तो भाई है ना, तो ऐसा है। मुझे अच्छा लगा वीडियो, आप लोगों को कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, जिससे जिनको नहीं पता है उनको भी पता चल जाए, क्योंकि एक अच्छे ज्ञान की बात तो भाई हर किसी के पास पहुंचनी चाहिए, है ना। ज्ञान की बात सच में हर किसी के पास पहुंचनी चाहिए, तो मैं बस यही चाहती हूँ। खैर अब मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप लोग की नज़र में कोई अच्छा वीडियो है, कोई अच्छा वीडियो जैसे कि मैं ला सकूँ जिस वीडियो को, जिसमें उर्दू थोड़ा सा कम लिखा हो, जिससे कि मैं ना पढ़ पाती हूँ ना समझ पाती हूँ, तो जैसे आप लोगों ने अभी तक मुझे वीडियो बताते रहे हैं वैसे ही वीडियो बताइएगा प्लीज़, अच्छे अच्छे, और कमेंट सेक्शन में चैनल के नाम के साथ में। तो मैं पूरी कोशिश करूँगी इन वीडियो को लाने की। फ़िलहाल में मैं चलती हूँ, आप लोगों से इजाज़त लेती हूँ अपनी फैमिली के साथ, और मस्त रहिए, खुश रहिए। और क्या बताऊँ आप लोगों पे, आ, अभी कोई शब्द नहीं आ रहे हैं दोस्तों। फिलहाल मैं चलती हूँ मैं, खुदा हाफिज़।